Hello friends, welcome to Shiny Ka Kitchen. आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए instant mawa की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे मैं बनाने जा रही हूँ एक कप milk powder से। ट्रेडिशनली mawa जो बनाया जाता है वो दूध को काफ़ी देर पकाकर बनाया जाता है, जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम निकल जाता है हम लोग का। बट यहाँ पर सिर्फ आपको पाँच से छः मिनट लगेगा इस mawa को बनाने में, और इसका टेस्ट बिल्कुल जैसे बाज़ार से हम लोग mawa खरीदते हैं ना, उससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट होता है। इसे आप किसी भी इंडियन sweets वगैरह में या फिर किसी भी मिठाई की रेसिपी वगैरह में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बनाना बहुत आसान है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करेगा, शेयर करेगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करेगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। तो चलिए मेरे किचन में अब बनाना शुरू करते हैं milk powder से mawa. तो देखिए mawa बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पैन रखा हुआ है और गैस को अभी आपको ऑन नहीं करना है। मैं बताऊंगी आपको कि कब आपको गैस को ऑन करना है। यहाँ पर अभी मैंने डाल दिया है एक टेबलस्पून देसी घी। उस देसी घी में हम डालेंगे आधा कप दूध। तो ये ठंडा गर्म ऐसा कुछ नहीं है, आप नॉर्मल दूध डाल दिएगा। अगर आपने पकाया हुआ दूध नहीं है तो भी चलेगा, मतलब कच्चा दूध है तो भी चलेगा। तो यहाँ पर आधा कप दूध डाल दिया है। उसी के साथ साथ देखिए यहाँ पर मैंने एक कप डाला है फुल फैट क्रीम वाला milk powder. ध्यान रखिएगा अच्छा क्वालिटी का अगर आप milk powder लेंगे ना तो आपका mawa भी बहुत अच्छा बनेगा। डाल दिया है। गैस को अब आपको ऑन करना है मीडियम फ्लेम पे। ध्यान रखिएगा मीडियम फ्लेम पे, और इसे आप अच्छी तरीके से मिक्स करिए। यहाँ पर बिल्कुल भी लम्स नहीं होना चाहिए। और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब आपको मीडियम फ्लेम पे इसे पकाना है तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए। तब तक पकाना है जब तक आपका जो mawa है ना एक डो फॉर्म में आ जाएगा और वो पैन को छोड़ने लगेगा। तो जब आपका mawa रेडी हो जाएगा ना तो वो आपके पैन को छोड़ने लगेगा। तो इसका मतलब है आपका mawa रेडी हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बाज़ार से जाकर बहुत महंगा महंगा mawa वगैरह ख़रीदते हैं और कभी-कभार तो मावे का टेस्ट भी उतना अच्छा ख़ास नहीं होता और फिर कोई गारंटी भी नहीं होता कि कैसा बनाया है। तो यहाँ पर अगर हम घर पे बनाएंगे अपने मावे को तो हमें पता है, हमें एक सेटिस्फेक्शन रहता है कि हमने किस तरीके से बनाया है। और milk powder का जो mawa होता है ना उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा रिच होता है और बिल्कुल जैसे हम लोग बाज़ार से लेते हैं ना उससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट होता है इसका। और आप इसे किसी भी मिठाई के साथ यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप गाजर का हलवा बना रहे हैं या बर्फ़ी बना रहे हैं, सब में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट है। तो देखिए अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल पतला हो गया है और गैस को आपको ध्यान रखना है कि मीडियम फ्लेम पे ही आपको रखना है। दो तीन मिनट के बाद देखेंगे कि यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि ये थोड़े-थोड़े से लम्स आने लगे हैं, पर कोई नहीं है, आपको इसी तरीके से कंटिन्यू मिलाना है, छोड़िएगा मत, ध्यान रखिएगा। अगर आपने mawa छोड़ दिया ना तो mawa बहुत जल्दी कलर चेंज कर लेता है।
साइड्स में जो जो चिपक रहा है उसे आप स्क्रैच करते जाइए और उसे आप मावे में मिलाते जाइए। तो यहाँ पर देखिए अभी पाँच मिनट हो गया है और mawa अच्छी तरीके से पक गया है देखिए, और ये पैन वगैरह भी छोड़ रहा है। देखिए यहाँ पर साइड में मेरा जो नॉन स्टिक का पैन है वो थोड़ा सा पुराना है, इसलिए वो साइड में चिपक रहा है। तो यहाँ पर टोटल मेरे को लगा है छः से सात मिनट। यहाँ पर देखिए बिल्कुल डो फॉर्म में आ गया है mawa आपका। तो बस यहाँ पर आपका mawa रेडी हो गया है। तो टोटल मेरे को यहाँ पर अभी सात मिनट लगा है इस मावे को बनाकर रेडी करने में। तो देखिए जहाँ पर आप एक से डेढ़ घंटा यूज़ करते हैं दूध को पकाकर mawa बनाने में, यहाँ पर हमने सिर्फ छः से सात मिनट का यूज़ किया है बढ़िया सा mawa बनाने में। तो अब आप इस मावे को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दीजिए, इसमें मत छोड़िएगा क्योंकि पैन हमारा गर्म है। अगर आप इसमें छोड़ देंगे ना तो mawa हमारा नीचे से जल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा बढ़िया सा instant mawa बनकर रेडी हो गया है। आप सब लोग इस दीपावली में बहुत सारी मिठाइयाँ बनाएंगे, तो इस तरीके से आप अगर मावे को बनाएंगे, अपने घर में स्टोर कर लेंगे ना फ्रिज में, तो आप कभी भी इससे मिठाइयाँ बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये सिंपल सी रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है जब हमें कोई भी मिठाई बनानी होती है, तो अगर आप इस तरीके से mawa बनाकर अपने फ्रिज में रखेंगे तो कम से कम आप इसे दस से बारह दिन तक यूज़ कर सकते हैं। तो आपको उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। उसके अपोजिट जो बेल का आइकन है ना उसे ज़रूर से ज़रूर दबाइएगा और जैसे ही आप वो बेल आइकन दबाएंगे तो आपको ऑल का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करिएगा, तभी आपको मेरी सारी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए अगली और अच्छी सी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।